नमस्कार मैं कुमाली शिखा आज हम फिर एक नए टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि बच्चा गोध लेने के लिए अपना होम वेरिफिकेशन कैसे करवाएं यानि कि HSR कैसे करवाएं और HSR होती क्या है मैं आपको बताना चाहूंगी कि आपका जो एडप्शन है वो आपके HSR पे ही डिपेंड करता है यानि कि होम वेरिफिकेशन बहुत ही ज़रूरी है आप कारा के वेबसाइट पे रजिस्टेशन करते हैं मैं अपने पिछले वीडियो में आपको बता चुकी हूं कि कारा के website पे जाकर के registration करने के लिए मैं अपने इस वीडियो में ये बता रही हूँ आपको कि आप registration जब कर लेते हैं सारा documents जब upload कर लेते हैं तो आपको एक agency का code दिया जाता है जो आपके district में available होता है अगर आपके district में adoption agency नहीं है तो आपको दूसरा district का option दिया जाएगा आप registration जिस time करेंगे उस time आपको ये select करना होगा कि आपका verification जो है वो किस district में करवाना है ज़्यादा तर local agency ही verification करती है जाच करती है जैसे ही आपका registration complete होता है सारा documents upload होता है आपका registration पूरी तरीके से उक्की होता है वैसे ही आपको एक agency का नाम बताया जाएगा उसका mobile number उसका address दिया जाएगा आप agency से contact कर सकते हैं और पूछ सकते हैं अपने registration और verification के बारे में या फिर बहुत सारे agency ऐसे भी हैं जो active हैं जैसे ही आपका registration होगा वैसे ही आपको call करेंगे और verification के बारे में आपको एक date देंगे verification में कौन-कौन सा documents आपको ready करके रखना होगा किन-किन बातों का ध्यान रखना होगा ये मैं अपने next वीडियो में आपको जरूर बताऊंगी वीडियो जादा लंबा न हो जाए इसलिए मैं अपने वीडियो को बहुत छोटा रखती हूँ और आपके समय का पूरी तरीके से खयाल लगती हूँ अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं तब तब के लिए मुझे दीजे जाज़त धन्यवाद